Hello everyone, this is Diksha Rathore and welcome to study for career. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम इंपॉर्टेंट थ्योरीज और इसके प्रतिपादक के बारे में हम बात करेंगे। देखिए, हर टेट एग्ज़ाम में एक क्वेश्चन ज़रूर आता है कि SR theory के प्रतिपादक कौन है या SR की फुल फॉर्म क्या है, RS theory के प्रतिपादक कौन है। तो कुछ बच्चे जो हैं उसको याद नहीं रख पाते हैं और भूल जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम उसको ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे थ्योरीज़ को और उसके प्रतिपादक को। तो आपको ये वीडियो पूरी देखनी है और जल्दी से वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो शुरू करते हैं। सबसे पहली जो थ्योरी है SR theory. देखिए, S R means stimulus response. तो इसके जो प्रतिपादक हैं वो हैं थॉर्नडाइक। आगे हम इसको ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। सबसे पहले मैं आपको यही बता देती हूँ, SR theory के जो प्रतिपादक हैं वो हैं थॉर्नडाइक। नेक्स्ट है RS theory means R S response stimulus. तो ये जो थ्योरी है ये स्किनर, स्किनर ने दी है। इसके जो प्रतिपादक है कौन है? Skinner. Okay, S O R, okay, S O R means stimulus organism response. तो इसके जो प्रतिपादक हैं कौन है? वुडवर्थ। ओके, कौन है? वुडवर्थ। देखिए, कहीं कहीं आपको आंसर में वॉटसन भी मिलेगा, लेकिन वॉटसन इसका आंसर नहीं है। वुडवर्थ इसका हंड्रेड परसेंट आंसर सही होगा अगर ऑप्शन में आता है तो। S R, S O R theory के जो प्रतिपादक हैं वो हैं वुडवर्थ और इसकी जो फुल फॉर्म है वो है stimulus organism response. Okay, next है C R theory means conditioning response. तो ये थ्योरी जो है किसने दी है? इसके जो प्रतिपादक है वो है पावलोव। तो ये आपको भूलना नहीं है। अब हम इसको ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। तो शुरू करते हैं। हमारी जो ट्रिक है तो ध्यान से देखनी है ये ट्रिक। तो देखिए, ये हमारी ट्रिक है टी एस डब्ल्यू पी। देखिए डियर, आपको इसको बोलना है तस्वप, ठीक है, तस्वप। तो यहाँ से आप इसको थोड़ा याद कर लेना, तस्वप। ओके, तो हम इसको पढ़ लेते हैं। हमारी क्या ट्रिक है? तस्वप सर ने रस पीकर शोर कर दिया। क्या ट्रिक है? तस्वप सर ने रस पीकर शोर कर दिया। तो जैसे हम टी से बना लेते हैं थॉर्नडाइक, लाइन वाइज हमें जो है अपने ये जो हमारे प्रतिपादक हैं वो है टी से थॉर्नडाइक और एस से है स्किनर, डब्ल्यू से है वुडवर्थ और पी से है पावलोव। तो तस्वप जो है ये हमारे प्रतिपादक बन जाते हैं। सर मतलब SR जो स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी है। रस है हमारी RS, रस, ठीक है, रिस्पॉन्स स्टिमुलस।
शोर, मतलब SOR शोर। ओके, और कर है सी आर कर। तो ये हमारी ट्रिक है। अब हम इसको सीक्वेंस वाइज याद कर लेते हैं। जैसे तस्वप सर ने रस पीकर शोर कर दिया, मतलब थॉर्नडाइक ने, थॉर्नडाइक की जो थ्योरी है SR theory, और स्किनर की कौन सी थ्योरी है RS theory, वुडवर्थ की है SOR theory, और पावलोव की है CR theory. Okay, stimulus response, response stimulus, stimulus organism response, conditioning response. तो ये हमारी चार थ्योरीज हैं जिससे आपको आसानी होगी ट्रिक के माध्यम से इसको याद कर पाना, और एग्ज़ाम में भी आप इसको अच्छे से आंसर को टिक कर सकते हो इसको याद करके। तो ये हमारी ट्रिक थी, तस्वप सर ने रस पीकर शोर कर दिया, और ये हमारी लाइन वाइज है T S W P. Okay, तो यहाँ से आप इसको अच्छे से याद कर सकते हो इस, इस ट्रिक के माध्यम से। आपको कैसी लगी ये ट्रिक प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thanks for watching my video. Do like, share and subscribe my YouTube channel. Till then, bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।